Hi friends, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. आज का ये वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं DOCOSS 3 in 1 LED light का। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। So friend, let's get started. तो फ्रेंड्स, ये DOCOSS 3 in 1 LED light को आप मल्टीपर्पस यूज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको एक Tablelamp का जरूरत है तो आज ए Tablelamp भी आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको एक flash light चाहिए या टॉर्च टाइप का चाहिए तो भी यूज कर सकते हैं, या कैंपिंग वगैरह में आप जाते हैं आउटडोर में तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं, या अगर घर में आपको एक बेड लैंप टाइप का यूज करना है तो भी कर सकते हैं। मीन्स ये एक ही लाइट है जो कि आपको मल्टीपर्पज काम में आता है। तो ये DOCOSS 3 in 1 LED light आपको अमेजन डॉट इन में मिल जाता है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका बेस्ट लिंक दिया हूं, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए क्विकली करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स, ये हमारा बॉक्स पैक है। यहाँ पे मल्टी फंक्शन लाइट्स लिखा गया है, ये डोकस का है। एंड यहाँ पे आप इसको 3 इन 1 यूज कर सकते हैं, एज ए Tablelamp भी यूज कर सकते हैं, कैंपिंग लाइट के हिसाब से यूज कर सकते हैं एंड flash light के हिसाब से भी यूज कर सकते हैं। एंड ये साइड में मेंशन किया गया है, इसमें बिल्ट इन बैटरी आपको मिलता है एंड यूएसबी चार्जिंग मिलता है। तो यूएसबी इंटरफेस भी इसमें है एंड माइक्रो यूएसबी का इंटरफेस भी है। तो मोबाइल फोन चार्जिंग इंटरफेस भी आपको मिलता है एंड यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग इंटरफेस भी मिलता है। तो ये साइड में बॉक्स में इसका बटन मेंशन किया गया है एंड यहाँ पे LED लैंप विक मिलता है आपको, professional grade LED technology use किया गया है, अनलॉक बटन है ये एंड ड्यूरेबल एबीएस प्लास्टिक इसमें यूज किया गया है। एंड ये साइड में 3 वाट एलईडी मेंशन किया गया है, 10 एमएसटी मेंशन किया गया है एंड स्विच जो है उसका फोटो भी दिया गया है। तो अभी हम इसको ओपन कर देते हैं। तो इसके अंदर आपको दो ही सामान मिलता है, एक यूएसबी टू माइक्रो यूएसबी का चार्जिंग केबल मिलता है यहाँ पे एंड ये हमारा लाइट है। जैसे आप देख सकते हैं ये जगह में ये लाइट को आप ऐसे यूज कर सकते हैं, यहाँ पे इसके हैंडल दिया गया है and as a flash light या टॉर्च के हिसाब से आप इसको ऐसे यूज कर सकते हैं। एंड ये जगह में एक लॉक दिया गया है जो कि ओपन करने के लिए एंड यहाँ पे चार्जिंग इंटरफेस दिया गया है। जैसे कि आप इसको ओपन करते हैं तो आपको यहाँ पे एक यूएसबी का इंटरफेस मिलता है एंड यहाँ पे एक माइक्रो यूएसबी का इंटरफेस मिलता है। एंड ये जगह में लाइट भी दिया गया है, चार्जिंग के टाइम में ये लाइट फ्लैश करता है, जैसे मैं अभी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। एंड ये कुछ आधा मीटर का आपको वायर यहाँ पे मिलता है चार्जिंग के लिए। तो जैसे ही आप इसको चार्जिंग में लगाते हैं तो यहाँ पे जो लाइट दिया गया है ये फ्लैश होता है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे रेड कलर का लाइट जो है ये फ्लैश हो रहा है, मीन्स ये चार्ज हो रहा है। तो जैसे ही आपका चार्ज कंप्लीट हो जाता है यहाँ पे लाइट जो है वो ग्रीन हो जाता है।
तो इसको ओपन करने के लिए सिंपल आपको ये जो लॉक बटन है यहाँ पे प्रेस करना है तो ये ऊपर उठ जाता है। उसके बाद आप इसको ऐसे घुमा सकते हैं। जैसे कि ये जो पोजीशन है, ये पोजीशन में भी आप इसको पूरा घुमा सकते हैं। एंड ये जगह से आप इसको 360 डिग्री घुमा सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कोई भी पोजीशन में अगर आपको घुमाना है तो आप घुमा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको अभी क्लोज कर देता हूँ। तो क्लोज करने के टाइम में भी सिंपल आपको ये जगह में ये बटन को प्रेस करना है, देन ये क्लोज हो जाता है एंड यहाँ पे लॉक हो जाता है। तो यहाँ पे उसका स्विच दिया गया है जो कि थ्री स्टेप में काम करता है। जैसे ये अभी ऑफ है, अगर आप इसको ऑन करते हैं तो ये लाइट थोड़ा सा डीम में यहाँ पे लाइट जलता है एंड सेकेंड में ये और थोड़ा पावरफुल हो जाता है एंड थर्ड जब आप प्रेस करते हैं तो ये जो flash light या टॉर्च आप बोल सकते हैं तो ये ऑन हो जाता है। तो ये जगह में मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे ही आप इसको ओपन कर देते हैं तो ये जो बटन दिया गया है ये अलग तरीके से काम करता है। मीन्स यहाँ पे पहले जो बटन को ऑन करने से ये थोड़ा डीम में जलता है एंड सेकेंड में ये और थोड़ा तेज हो जाता है एंड थर्ड कर देते हैं तो ये flash light की तरफ चला जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं स्टूडियो लाइट टोटल ऑफ कर दिया हूँ। तो यहाँ पे मैं आपको ये टॉर्च दिखाऊंगा तो आपको बेटर समझ में आएगा। जैसे ये जगह में मैं इसको ऑन किया तो यहाँ पे आप इसका लाइट देख सकते हैं। तो एक रूम के अंदर अगर पूरा आप अंधेरा भी कर देते हैं तो इसका लाइट एक डीम लाइट या आपका बेड लाइट टाइप का ही ये काम करेगा। तो मैं अभी टोटल लाइट जो है ऑफ कर देता हूं। तो ये जगह से आप देख सकते हैं मैं टोटल लाइट ऑफ कर दिया तो यहाँ पे आपको इतना ही ब्राइट लाइट मिलता है। तो ये सेकेंड मोड में भी देख सकते हैं ये लाइट थोड़ा ब्राइट हो गया। जैसे पहले हम इसको ऑन किए थे ये थोड़ा डिम था, जैसे ये अभी थोड़ा डिम है तो सेकेंड में ये थोड़ा ब्राइट हो जाता है। तो ऐसे आप इसको आज ए बेड लैंप भी यूज कर सकते हैं। एंड सेकेंड में जैसे आपको बताया था यहाँ पे मैं इसको ओपन कर देता हूं। अगर आप ओपन कर देते हैं तो ऐसे आप इसको एक study lamp टाइप का यूज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूं। तो ये मोड में आप देख सकते हैं ये सबसे कम वाला लाइट है। तो ये जगह में आप कुछ भी स्टडी वगैरह कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा ज्यादा लाइट चाहिए तो जगह में सेकेंड मोड में आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा और रोशनी भी आ जाता है। जैसे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे मूव कर रहा हूं। तो ये जगह में आप देख सकते हैं अगर आपको कुछ स्टडी करना है तो आराम से आप यहाँ पे कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो दो मोड आपको मिलता है ये सबसे कम ब्राइटनेस वाला है, तो इसमें जस्ट लाइटली आपको लाइट मिलेगा। एंड इससे थोड़ा ब्राइट लाइट चाहिए तो आप सेकेंड मोड में कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये और थोड़ा ब्राइट हो जाता है। तो ये जब tablelamp टाइप का आप इसको यूज करेंगे वो मोड में भी आप flash light को भी ऑन कर सकते हैं। जैसे ऊपर अगर आप स्विच ऑन कर दिए तो आज flash light भी ये काम करेगा। अगर इमरजेंसी में आपको कोई भी जगह में लाइट का ज्यादा जरूरत है तो उस जगह में भी आप इसको चेंज कर सकते हैं। एंड ये tablelamp का मोड में भी ये जो flash light रहता है उसका टॉर्च ये भी ऑन हो जाता है। फिर से अगर आपको study light ऑन करना है तो ऐसे कर सकते हैं।
सेम अगर आपको फिर से बेड लैम्प टाइप का यूज करना है तो आप इसको यहाँ पे लॉक कर सकते हैं and as a bed lamp भी इसको यूज कर सकते हैं। मैं रूम के अंदर पूरा अंधेरा किया हूँ, फिर भी यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका flash light का फोकस काफी तेज है। तो फ्रेंड्स ये DOCOSS 3 in 1 LED light मुझे काफी इंप्रेस किया, जैसे कि ये एक ही लाइट है बट इसको आप मल्टीपर्पज यूज कर सकते हैं। अगर आपको एक flash light चाहिए या टॉर्च टाइप का यूज करना है तो भी कर सकते हैं, इसका फोकस काफी अच्छा है। अगर एक बेड लैंप टाइप का यूज करना है तो भी कर सकते हैं, या अगर आपको एक study lamp टाइप का यूज करना है तो भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आप एक Table lamp खरीदने जाते हैं या अगर आप एक टॉर्च लाइट खरीदने जाते हैं या अगर आप एक Camping लाइट खरीदने जाते हैं तो सभी लाइट आपको मोर देन 500 में मिलेगा, बट ये जो LED Light है ये आपको 1000 के आसपास मिलता है। तो ये एक ही लाइट जो कि सभी का काम करता है। अगर ये LED Light रिलेटेड अगर आपका कुछ भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं बहुत जल्दी उसका आंसर आपको दे दूंगा। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं। तो हमारा सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ऐसे ही देखते रहिए हमारा channel. Till then stay tuned.